देखते हैं क्वेश्चन नंबर देखिए, पहले नंबर का देखिए आपको जवाब देना है, सूरदास के गुरु कौन थे? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है सूरदास जी के गुरु कौन थे। क्वेश्चन नंबर देखिए पहले नंबर का आंसर देना है, तो यहाँ पे आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा वल्लभाचार्य। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, सी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए। अगला प्रश्न देखिए आपको बताना, छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर देखिए सेकंड नंबर का जवाब देना है, छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? ऑप्शन आपका दिया गया गति और यति, तुक और गण। तो यहाँ पर जो आंसर आपका होगा यहाँ पर बी नंबर आपका सही होगा, उसे हम यति कहते हैं। विकल्प नंबर यहाँ पे क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए, जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार टूट जाए, वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? हाँ बिल्कुल देखिए यहाँ पर सही जवाब दिया गया है। यहाँ पर देखिए आपको बताना, जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार टूट जाए, वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर देखिए तीन नंबर का जवाब देना है, तो वहां पर आपका पूर्ण विराम। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, डी नंबर राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। पूर्ण विराम होगा यहाँ पर, पूर्ण विराम। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी होगा। अगला प्रश्न बताइए, अमरस क्या है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है अमरस क्या है। लिखा हुआ एक काव्य दोष है आपका, एक संचारी भाव है, एक काव्य गुण है, एक अलंकार है। तो चार नंबर का यहाँ पर देखिए जवाब क्या होगा, अमरस क्या है? अमरस एक तरीके से आपका एक संचारी भाव है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर आपका करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए पूछा गया कबीर दास की भाषा कौन सी थी? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है कबीर दास जी की भाषा कौन सी थी? ब्रज, खड़ी बोली, कन्नौजी और सधुक्कड़ी। ये ऑप्शन दिए गए, आपको राइट आंसर बताना है। यहाँ पर आंसर क्या होगा? हाँ यहाँ पर आपका आंसर होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया, यहाँ पर आपका डी नंबर होगा सधुक्कड़ी, बिल्कुल सही है, पांच नंबर का डी होगा। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए आपको बताना दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन करें। पूरब और उत्तर के बीच की जो दिशा होती है उसके लिए क्या होता है, है ना। पूरब और पश्चिम के लिए देखिए आपको बताना है, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर आपको सिक्स नंबर का जवाब देना है। देखिए यहाँ पर हम डायरेक्शन आपको बना दे रहे हैं, है ना। यहाँ पे आपका क्या होता है, पूर्व होता है, इधर आपका पश्चिम होता है, है ना, इधर पश्चिम होता है, इधर उत्तर होता है, इधर दक्षिण होता है, ठीक है ना, ये आपका होता है। तो यहाँ पर देखिए आपको बताना है आंसर क्या होगा। पूछा गया पूर्व और उत्तर, पूर्व और उत्तर के बीच, है ना, यहाँ पर जो दिशा होगी ना, ये दिशा पूर्व और उत्तर के बीच की दिशा क्या होती है, ईशान। देखो इसके लिए आप एक वर्ड याद रखिएगा, इवनिंग करके, ठीक है ना। इवनिंग परीक्षा में आपको काम देगा, ट्रिक है, इवनिंग याद रखिए। तो जब देखिए यहाँ पर हम उत्तर और पूर्व की बात करेंगे तो आपको ये लगा देना है इवनिंग वाला। अगर हम उत्तर और पश्चिम की बात करेंगे तो आपका वायव्य हो जाएगा, ठीक है ना। अगर पश्चिम और दक्षिण की बात करेंगे तो ये वाला आपका हो जाएगा। इसके बाद जो लास्ट में बचेगा वो आपका दक्षिण पूर्व में आग्नेय हो जाएगा। ये ट्रिक है, आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं, बस थोड़ा शॉर्टकट है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, दिए गए शब्दों में से अव्ययी भाव समास का चयन करिए। सेवन नंबर का देखिए आपको जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा? अव्ययी भाव समास का। तो यहाँ पर आपका सिंपल सा है आजीवन। आजीवन क्या होगा? अव्ययी भाव समास होगा। ठीक समय पर आ जाना में कौन सा कारक है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा? चलिए यहाँ पर देखिए जवाब दीजिए, ठीक समय पर आ जाना में कौन सा कारक होगा? आठ नंबर का यहाँ पर बता रहे हैं अधिकरण होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया। अगला प्रश्न बताइए, मंदिर मंदिरा युग्म का उपयुक्त अर्थ वाला युग्म कौन सा होगा? यहाँ पर देखिए नौ नंबर का जवाब देना है, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका आंसर होगा देखिए मंदिर और मंदिरा, मदिरा नहीं है मंदिरा है, ध्यान दीजिएगा। तो मंदिर और मंदिरा में बताइए, नौ नंबर का डी होगा, क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया। देवालय और अश्वशाला, बिल्कुल सही आंसर दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, लिखा हुआ निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य इनमें से कौन सा है? लिखा हुआ मेरे आते ही वर्षा होने लगी, उसके जाने के बाद वर्षा होने लगी, वह घर से निकला और वर्षा होने लगी, जेहू वो घर से निकला वर्षा होने लगी। यहाँ पर बताइए दस नंबर का आंसर क्या होगा? दस नंबर का डी, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी होगा, बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न बताइए, रिक्त स्थान हेतु दिए गए विकल्पों में से उचित विकल्प का चुनना है। रामू की रिक्त स्थान केवल इसलिए हुई क्योंकि राजीव उसकी फिर रिक्त स्थान है अधिक बुद्धिमान है। चलिए यहाँ पर देखिए कमेंट करिए, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? हाँ यहाँ पर देखिए जवाब आ चुका है, ग्यारह नंबर का बता रहे हैं सी नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। उपेक्षा और अपेक्षा बिल्कुल आएगा। रामू की उपेक्षा केवल इसलिए हुई क्योंकि राजीव उसकी अपेक्षा अधिक बुद्धिमान है, बिल्कुल बात सही है, ऑप्शन नंबर सी होगा। निम्न पंक्तियों में सही अलंकार का चयन करिए। पानी विच मीन प्यासी, मोई सुनी सुनी आवे हासी। चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? और यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है। दी गई पंक्तियों में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका बताया गया मछली के पानी में रहते हुए मछली के प्यासे होने की बात कही जा रही है, है ना। तो यहाँ पे अलंकार क्या होगा? बारह नंबर के काफी लोग आंसर आ रहे हैं, बी नंबर आ रहा है, है ना, बारह नंबर का बी होगा।
यहाँ पर आपका क्या होगा आंसर बताइए। बारह नंबर का ए होगा कि बी होगा, है ना। यहाँ पर अलंकार जो होना चाहिए, यहाँ पर आपका होगा, यहाँ पे जो विकल्प आपका होगा, यहाँ पर आपका होना चाहिए विशेषोक्ति अलंकार होना चाहिए। क्योंकि देखिए दी गई पंक्तियों में मछली के पानी में रहते हुए मछली के प्यासे होने की बात कही जा रही, यहाँ विशेषोक्ति अलंकार होगा जहाँ पर का, ए, कारण के रहते हुए भी कार्य का ना होना पाया जाए, है ना। कारण के रहते हुए भी कारण नहीं पाया जाता, वहां पर आपका विशेषोक्ति अलंकार होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा, बारह नंबर का सी होगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देना, निम्नलिखित विकल्पों में से किस विकल्प में सभी शब्द आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा पूछा गया है, बताइए यहाँ पर जवाब क्या होगा। व्यक्तिवाचक संज्ञा आपको देखिए यहाँ पर बताना, राइट आंसर क्या होगा। हाँ यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दिया गया, राम रामचरितमानस गंगा, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से क्या गंगा का पर्यायवाची नहीं है? क्या गंगा का पर्यायवाची नहीं है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा। गंगा का पर्यायवाची चौदह नंबर, और कह रहे हैं सी नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। कालिंदी जो है गंगा का पर्यायवाची नहीं होगा, बिल्कुल बात सही है। कालिंदी होता किसका? यमुना का होता है। ये किसका पर्यायवाची है दोस्तों? यमुना का होता है, याद रखिएगा यमुना का होता है। अगला प्रश्न बताइए, आंशिक शब्द में प्रत्यय कौन सा होगा? आंशिक, आंशिक है ना। पंद्रह नंबर का देखिए जवाब देना है, और पंद्रह नंबर का सी होगा, बिल्कुल सही है, एक होगा। अगला प्रश्न बताइए, दिए गए वाक्य के त्रुटिपूर्ण खंड को चिन्हित करिए, यदि कोई त्रुटि ना हो तो डी भाग को चिन्हित करिए। अगर कोई त्रुटि नहीं है तो ऑप्शन नंबर आपको डी लगाना है, है ना। यहाँ पर देखिए आंसर बताइए क्या होगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है पुलिस के द्वारा चोरी का माल बरामद हो गया, यहाँ पर होना चाहिए था पुलिस की कार्रवाई द्वारा चोरी का माल बरामद हो गया। तो यहाँ पर जो पहला विकल्प है आपका, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए होगा, सोलह नंबर का ए होगा। यहाँ पर होना चाहिए था पुलिस की कार्रवाई द्वारा चोरी का माल बरामद हो गया, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर में आपकी त्रुटि है। अगला प्रश्न बताइए, वर्धूर्मी का संधि विच्छेद क्या होगा? वधूर्मी का बताइए, वधु प्लस उर्मी होगा, है ना। ये कल सेशन में कराया था, वधु प्लस उर्मी होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न बताइए, भिन्नार्थक शब्द का चयन करिए। और यहाँ पर देखिए जवाब देना, भिन्नार्थक शब्द का चयन करिए। यहाँ पे आंसर क्या होगा? अठारह नंबर में, अठारह नंबर का सी होगा कि अनिल होगा, बताइए भिन्नार्थक शब्द है।
देखिए यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, यहाँ पर देखिए पावक हो गया आपका, है ना, और कृशानु हो गया आपका, और अनल, ये दोस्तों तीनों के तीनों अग्नि के पर्यायवाची हैं। किसके पर्यायवाची हैं? अग्नि के पर्यायवाची हैं। लेकिन जो आपका अनिल लिखा हुआ है ना, अनिल, ये आपका हवा का पर्यायवाची होता है। सबसे अलग आपको यहाँ पर लगाना पड़ेगा ऑप्शन नंबर बी। काफी लोगों के आंसर अलग अलग आ रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है गंदला मैला मलिन, किस शब्द के पर्यायवाची है? गंदला मैला मलिन, ये सभी जो आपके है ना, ये पंकिल, पंकिल लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर सी, पंकिल के पर्यायवाची है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी होगा, पंकिल। हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियां हैं? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियां हैं? हाँ आठ बोलियां हैं, है ना, कितनी है? आठ है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा। अगला प्रश्न बताइए, हिंदी भाषा का प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ कौन सा है? हिंदी भाषा का प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ कौन सा है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही है, यहाँ पर 21 नंबर का देखिए कमेंट आ चुका है, 21 नंबर का सी पृथ्वीराज रासो, बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? देखिए यहाँ पर आपको बताना है कौन सा नहीं है। भक्ति काल, आधुनिक काल, रीति काल, ये तो आपने सुना ही होगा, आदिकाल, ये सब सुने होंगे, आधुनिक काल। लेकिन यहाँ पर जो आपका संयुक्त काल लिखा ये थोड़ा होता है, ऑप्शन नंबर डी होगा। चूड़ी अच्छी थी में थी कौन सी क्रिया है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है, चूड़ी अच्छी थी में थी कौन सी क्रिया, ये आपकी कौन सी क्रिया होगी? योजक क्रिया है। कौन सी है? योजक क्रिया है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर करेक्ट आंसर आपका होगा, तेईस नंबर का ए। अगला प्रश्न बताइए, मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएं क्या कहलाती है? मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएं क्या कहलाती हैं? चौबीस नंबर में देखिए आपको जवाब देना, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? चौबीस का क्या बात है, बहुत जल्दी जवाब आ गया, बिल्कुल सही है, साधित सकर्मक धातु है ना, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, सारंग लय सारंग चल कई सारंग की ओट, सारंग झीनो पाई के सारंग कई गई चोट, उत पद में कौन सा अलंकार विद्यमान? देखिए यहाँ पर आपको अलंकार बताना है और ये सब एग्जाम के पूछे हुए प्रश्न है। उत्प्रेक्षा अलंकार होगा कि श्लेष होगा कि यमक होगा कि रूपक होगा? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपको यहाँ पर क्या होगा? जहां पर एक ही शब्द की आवृत्ति एक बार हो लेकिन उनके अर्थ अलग अलग होते हैं, वहां पर यमक अलंकार होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी होगा। पच्चीस नंबर का यहाँ पर सी नंबर होगा। यहाँ सारंग का जो प्रयोग हुआ है एक से अधिक बार हुआ है और इसके अर्थ अलग अलग है, यहाँ यमक अलंकार होगा, ऑप्शन नंबर सी है। अगला प्रश्न बताइए, जुगुप्सा का स्थायी भाव किस रस से संबंधित है? जुगुप्सा, देखिए जुगुप्सा का देखिए स्थायी भाव बताना है, यहाँ पर क्या होगा? जुगुप्सा जो है बीभत्स रस का स्थायी भाव है, बीभत्स रस, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा छंद प्रकार नहीं है, है ना, कौन छंद जो है प्रकार नहीं है बताना है आपको। सत्ताईस नंबर का आंसर यहाँ पर क्या होगा? ये दृष्टांत जो है ना ये आपका छंद में थोड़ा आता है, बाकी सब है आपके ऑप्शन नंबर है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि व अयादि संधि के किस मूल भेद के अंतर्गत सन्निहित हैं? यहाँ पर देखिए 28 नंबर का जवाब देना है। यहाँ पर देखिए 28 नंबर का देखिए आपको कमेंट करना है, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? तो ये आपका हो जाएगा स्वर संधि, ऑप्शन नंबर बी होगा, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, हंस पत्रिका के संस्थापक व संपादक कौन थे? हंस पत्रिका के संस्थापक व संपादक कौन थे? उनतीस नंबर का देखिए आपको जवाब देना, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? हाँ, यहाँ पर देखिए उनतीस नंबर का आंसर आ चुका है, मुंशी प्रेमचंद, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, भाषा विज्ञान की दृष्टि से ऊ किस प्रकार का स्वर है? बड़ा ऊ लिखा हुआ है, आपको बताना ये किस प्रकार का स्वर है। हाँ, यहाँ पर देखिए जवाब आ चुका है, बिल्कुल सही आंसर दिया गया है। हाँ, यहाँ पर संवृत स्वर है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी होगा। तीस नंबर का बहुत लोग ए लगा रहे हैं, है ना। यहाँ पर आपका संवृत स्वर होता है, जिन स्वरों के उच्चारण में मुख्य द्वार लगभग बंद रहता है, ई बड़े ई छोटा उ बड़ा है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका क्या होगा? चलिए तीस नंबर का डी होगा। अगला प्रश्न बताइए, छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा? छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? इकतीस नंबर, ये आपकी पूर्वी हिंदी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब दिया गया। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए पूछा गया कौन सा प्रत्यय हिंदी भाषा में बहुवचन के रूप में जाना जाता है। चलिए क्वेश्चन को नीचे कर देंगे कल से, है ना, थोड़ा क्वेश्चन आपको ऊपर हो गया है, उसको कल से नीचे कर देंगे, है ना, कल से नीचे कर देंगे। कौन सा प्रत्यय हिंदी भाषा में बहुवचन के रूप में जाना जाता है? बत्तीस नंबर का देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ओ कि आए, बताइए कौन सा होगा आंसर बताना आपको। यहाँ पर देखिए जो बत्तीस नंबर काफी लोग अलग अलग आंसर आ रहे हैं। बत्तीस नंबर का देखिए आपका आंसर यहाँ पर क्या होगा, ओ लिखा हुआ है ना, ओ। ये जो ऑप्शन नंबर पहला लिखा हुआ है ना, यही आपका होगा, हिंदी भाषा में बहुवचन के रूप में जाना जाता है। उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी है, यहाँ कुशाग्र कौन सा विशेषण है? तैतीस नंबर का देखिए आपको जवाब देना है। देखिए एक कुशाग्र विद्यार्थी के बारे में बताया जा रहा है तो एक गुणवाचक होगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। इनमें से कौन भक्तिकालीन कवि नहीं है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है इनमें से कौन भक्तिकालीन कवि नहीं है। तो भक्तिकालीन की बात करेंगे सूरदास जी, कबीरदास, तुलसीदास, ये सब है आपके, है ना। यहाँ पे आंसर क्या होगा, बिहारी जी आपका हो जाएगा।
हाँ यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या होगा? बिहारी जी होगा, बिल्कुल सही है, ये रीतिकाले कवि है, है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? बी न, ए, ए नंबर होगा, बिहारी जी नहीं है। अगला प्रश्न बताइए, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? मुझे। हाँ यहाँ पर देखिए जवाब आ चुका है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। यहाँ पर उत्तम पुरुष होगा, है ना, बिल्कुल सही आंसर दिया गया है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, अर्थ के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? के आधार पर शब्द चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। अर्थ के आधार पर शब्द की बात हो रही है, यहाँ पर चार प्रकार के होते हैं, एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, समानार्थी शब्द और विलोम शब्द। चार प्रकार के होते हैं, याद रखिएगा, यहाँ लिख दे रहे हैं, एकार्थी शब्द होते हैं आपके, है ना, एकार्थी शब्द आपके होते हैं, थोड़ा सा पेन नहीं चल रहा है, एक, और अनेकार्थी होते हैं, अनेकार्थी, अनेकार्थी शब्द आपके, और आपके विलोम शब्द और समानार्थी, ठीक है ना, समानार्थी भी और विलोम शब्द भी आपके होते हैं। चार होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, बिल्कुल सही है, क्वेश्चन को हमने ध्यान नहीं दिया था, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, लालटेन शब्द निम्न वर्गों में किस वर्ग में आता है? लालटेन जो शब्द है किस वर्गों में आता है? लालटेन। चलिए यहाँ पर देखिए जवाब आपका होगा यहाँ पर विदेशी शब्द, ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? डी नंबर होगा, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए आपको बताना यशोदा में प्रयुक्त संधि का नाम बताना। यशोदा में प्रयुक्त संधि कौन सी होती है? यशोदा का होता क्या? यशा प्लस दा होता है, है ना, यशा इस तरीके से बनाते हैं ना, यशा प्लस दा, यहाँ पर विसर्ग लग गया तो कंफर्म में विसर्ग संधि होगी, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा। अगला प्रश्न बताइए, कुर्सी पर मास्टर जी बैठे, इस वाक्य में कुर्सी शब्द किस कारक में है? कुर्सी जी मास्टर में कुर्सी पर लिखा है, सॉरी, कुर्सी पर मास्टर जी बैठे, इस वाक्य में कुर्सी शब्द किस कारक में है? तो ये आपका होगा अधिकरण, ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला प्रश्न बताइए, बहुव्रीहि समास का उदाहरण इनमें से कौन सा है? यहां पर देखिए आपको बताना बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है। चलिए यहां पर कमेंट करिए, राइट आंसर क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही है, चतुर्भुज। चतुर्भुज जो आपका होता है, चार हैं भुजाएं, अर्थात भगवान विष्णु की बात हो रही है। अगला प्रश्न बताइए, तिलक किस प्रकार का शब्द है? तिलक किस प्रकार का शब्द है? तिलक आपका कैसा है? तिलक आपका तत्सम शब्द है, तिलक तत्सम शब्द है। यहाँ पे राइट आंसर आपका होगा वे शब्द है, संस्कृत के वे शब्द है जिनका प्रयोग ज्यों का त्यों करते हैं हिंदी में, है ना, तत्सम होता है, ऑप्शन नंबर ए होगा। यहाँ पर देखिए आपको बताना है प्रत्युत, प्रत्युत्पन्न मति, है ना, प्रत्युत्पन्न मति, यहाँ पर इसका मतलब बताना है उत्तर न देने की क्षमता जो फिर से उत्पन्न हुआ हो, जिसकी बुद्धि में नई नई बात उत्पन्न होती है, जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सके। यहाँ पर देखिए बयालीस नंबर कह रहे हैं डी नंबर होगा, बिल्कुल सही है, जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सके, बिल्कुल सही है। हाड़ौती बोली है, बताइए, पश्चिमी राजस्थान की है, पूर्वी राजस्थान? राजस्थान की तो है, लेकिन इनमें कौन सी है? पश्चिमी, पूर्वी, उत्तरी, दक्षिणी, कौन सी है? यहाँ पर देखिए 43 का बता रहा है पूर्वी, बिल्कुल सही है, पूर्वी राजस्थानी की है। तैतालीस नंबर का भी बिल्कुल सही है। प्रेमचंद्र के अधूरे उपन्यास का नाम बताइए।
प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? मंगल सूत्र है, मंगल सूत्र है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा, बिल्कुल सही है। शुद्ध वाक्य यहाँ पर देखिए आपको चुनना है, लिखा हुआ है आप शायद पटना के रहने वाले हैं, आप शायद पटना के रहने वाले हैं, है और हैं थोड़ा सा अंतर है, ध्यान दीजिएगा। आप शायद पटना के रहने वाले हैं, यहाँ पर इस तरीके से लिखा गया। अब यहाँ पर देखिए शुद्ध वाला आपको बताना है, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। आप शायद पटना के रहने वाले हैं, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क वाला होना चाहिए, है ना, आप शायद पटना के रहने वाले हैं। पैंतालीस नंबर का आपका आंसर यहाँ पर आपका होना चाहिए, डी नंबर होगा। आप शायद, है ना, क्वेश्चन मार्क लगे ना, आप शायद पटना के रहने वाले हैं, पैंतालीस नंबर का यहाँ पे डी नंबर आपका होगा। देखिए जहां पर संदेह होता है ना, संदेह शायद लगा है, तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क ही आपका ज्यादा बेस्ट रहेगा और यही आंसर भी है आपका, डी नंबर ही होगा। अगला प्रश्न बताइए, अघोष वर्ण कौन सा है? अघोष वर्ण, तो देखिए अघोष सघोष है ना, बताइए इसमें आंसर क्या होगा। अघोष में क्या होता है, पहला, दूसरा और तीसरा, है ना, और सघोष में आपका आता है नहीं, पहला, दूसरा, अघोष। छियालीस नंबर का देखिए जवाब आ चुका है, सा होगा, हाँ डी होगा, बिल्कुल सही है, सा होगा। उद्धत का विलोम शब्द बताइए, यहाँ पर सैंतालीस नंबर का देखिए आंसर देना है। उद्धत का विलोम यहाँ पर क्या होगा? उद्धत का विलोम क्या होगा, यहाँ पर देखिए जवाब देना, उद्धत का होता है विनीत, क्या होगा? विनीत, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, घर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है इसमें? घर का। अब देखिए प्रश्न बहुत बार पेपर में आया है ये। घर का देखिए पर्यायवाची आपने सुना होगा, भवन होता है, है ना, सदन होता है, निकेतन होता है, ये सब तो है ही घर के, लेकिन इसमें एक और शब्द आपको याद रखना है, वो आपका लिखा हुआ है गेह है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? डी नंबर आपका होगा, बिल्कुल सही है। विपरार्थक शब्द यहाँ पर चुनिए, शोषक का विपरार्थक यानी विलोम बताना है। उनचास नंबर में शोषक का विलोम क्या होता है? शोषक का होता है पोषक, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, कहावत शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? कहावत, तो कहावत में कौन सा होगा बताइए। वे शब्दांश जो मूल शब्द के अंत में जुड़कर एक नया अर्थपूर्ण शब्द बनाते हैं, प्रत्यय होते हैं ना आपके, तो यह यानी ये आपका क्या होगा? हाँ, कहावत बाद में जुड़ते हैं पीछे और उपसर्ग आगे जुड़ते हैं, तो कहावत बताइए क्या होगा? आवत, कहावत आवत, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी होगा, बिल्कुल सही आंसर दिया गया है। यहाँ पर देखिए पचास नंबर का डी नंबर दिया गया है। तो इस तरीके से आपकी जो टॉप फिफ्टी प्रश्नों की जो सीरीज, जय हिंद, वंदे मातरम।